सोरिय को प्रणाम करने का एग तरीका है यह 8 आसनों की मदद से 12 चरणों में किया जाता है इसमें आसन वेप्रायानाम, मिश्रित रूप से है सोरिय नमस्कार हमारे पूरे शरील को प्रभावित करता है आईए शुरू करें सूर्य नमस्कार आसन के एक तिहाई भाग पर आगे आएं एडिया मिली हों पंजी आगे से खुले दोनों हाग शरीर के दाएं बाएं कमर गर्दन सीधी नमस्कार मुद्रा में आएं श्वास भरते हुए दोनों हाथ उपर भुजाएं कानों के साथ सटी हुई हथेलियों का रुक सामने की ओर गर्दन सहीत भुजा पीछे श्वास छोड़ते हुए कमर के निचले भाग से आगे की ओर जुकेंगे दोनों हथेलियां पैरों के दाएं बाएं माथा गुटने के नजदीक या गुटने पर लगाएं श्वास भरें दाया पैर पीछे से पीछे लेकर जाएं गुटना आसन पर लगाएं अब गुटना आसन से थोड़ा उपर उठाएं आकाश की ओर देखें श्वास छोड़ते हुए बाया पैर भी पीछे लेकर जाएं शरीर को इतना पीछे की ओर धके लें कि दोनों एडियां आसन से लगें ठुट्डी कंठ कूब में श्वास भरते हुए आसन के समानांतर आएं पहले घुटने फिर छाती फिर माथा आसन से लगें सामान्य श्वास लेते रहें नाभी के भाग से थोड़ा उपर उठें इस अवस्ता में आठ अंग आसन से लग रहे हैं दो पंजे दो घुटने दो हथेली छाती और माथा श्वास भरते हुए पहले गर्दन को सर्वाइकर से लगाएं अब नाभी तक का भाग उपर उठा दें पूरी कोहनियां खोल दें आकाश की ओर देखें श्वास छोड़ते हुए बीच के भाग से उपर उठें एडियां आसन पर लगें ठुड़ी कंठ कूब में श्वास भरें एक ही बार में दाया पैर दोनों हातों के मध्य रखें बाये पैर का घुटना आसन से थोड़ा उपर उठाएं आकाश की ओर देखें श्वास छोड़ते हुए बाया पैर भी आगे लाएं हथेलियां दोनों पैरों के आसपास रहेंगी माथा घुटने पर लगें श्वास भरते हुए दोनों भुजाएं कान के साथ सटाते हुए धीरे धीरे उपर उठें दोनों हातों को उपर की ओर तानें भुजाओं सहित गर्दन पीछे अब नमस्कार मुद्रा में आएं ये सूर्य नमस्कार की एक आवरती हुई इस आवरती में हमने दाया पैर पीछे किया था इसी परकार दूसरी आवरती में हमें बाया पैर पीछे करना है शरीत के सामर्ते के अनुसार आवरतियां बढ़ाई जा सकती हैं आवरतियां पूरी करने के बार शवासन में विश्राम करें जैसा कि हम सभी जानते हैं हमें योगा रोज करना चाहिए सूर्य नमस्कार अपने आप में एक संपूर्ण आसन है यदि हमारे पास समय का अभाव है और हम कई प्रकार के योगा रोज नहीं कर सकते तो केवाद सूर्य नमस्कार करके हम अपने शरीर को स्वस्त वेचुस्त रख सकते हैं धन्यवाद